नमस्कार दोस्तों, आप लोग को स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, group-d में फिर से आठ लोग पकड़े गए सॉल्वर के साथ। दोस्तों, ये सभी लोग रूम के अंदर कुछ लोग जो एग्ज़ाम दे रहे थे दूसरे के स्थान पर और कुछ लोग जो है वो सेंटर से बाहर जो क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे। ये सभी लोग बिहार और यूपी के रहने वाले हैं और अभी तक टोटल आठ लोग जो है वो पकड़े गए। ये कल का न्यूज़ है। तो चलिए सारी जानकारी हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। जो थर्ड और फोर्थ th phase होने वाला है, ये सभी में क्या कटअप आगे बढ़ेगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे डेली जो है वो सॉल्वर और दूसरे स्थान पर बैठने वाले लोग पकड़ा रहे हैं। तो उम्मीद है कि जो है इसका कटअप बढ़ सकता है, इसलिए अब जॉब पाना group-d में होगा मुश्किल। तो चलिए सारी जानकारी देखते हैं कि इस पेपर में जो है वो क्या-क्या दिया गया है। देखिए, स्वास्तिक ऑनलाइन सेंटर नौसद से एनजीओ ने उठाया रेलवे group-d परीक्षा में सॉल्वर सहित आठ दबोचे गए। तो चलिए देखते हैं। देखिए, ये गोरख गोरखपुर का न्यूज़ है। गोरखपुर के पेपर में जो कि दिया गया है कि रेलवे group-d की ऑनलाइन परीक्षा में एक बार फिर सॉल्वर पकड़ा गया। नौसद स्थित स्वास्तिक ऑनलाइन सेंटर से मंगलवार को एसटीएफ ने सॉल्वर गैंग के आठ लोगों को गिरफ्तार किया। सॉल्वर को परीक्षा केंद्र के अंदर से टीम ने दबोचा तो वहीं उसके तीन साथी केंद्र के बाहर मिल गए। चलिए उसके आगे देखते हैं। जबकि तीसरी पाली में चार लोग दबोचे गए। सॉल्वर से पूछताछ में पता चला कि पाँच लाख में यह सौदा हुआ था। एसटीएफ ने उनके खिलाफ गिड गिड्ढा थाने में केस दर्ज कराया है। एसटीएफ को रेलवे group-d की परीक्षा में सॉल्वर के बैठने की सूचना मिली थी। इंस्पेक्टर सत्य प्रकाश सिंह के नेतृत्व में टीम ने स्वास्तिक ऑनलाइन सेंटर नौसद स्थित केंद्र नौसद स्थित केंद्र के बाहर तीन युवकों को गिरफ्तार किया। उनके पूछताछ में पता चला कि स्वास्तिक ऑनलाइन सेंटर में मूल अभ्यर्थी मिथिलेश कुमार के स्थान पर सॉल्वर रंजीत कुमार बैठकर परीक्षा दे रहा है। पकड़े गए बदमाशों की पहचान रंजीत कुमार पटना बिहार, उसके बाद अखिलेश कुमार अहिरौली देवरिया, मिथिलेश भेसाहा गोरखपुर के रहने वाले हैं। रामनरेश निवासी ये रायबरेली यानी रायबरेली के रूप में पहचान हुआ है। वहीं दूसरी पाली में पकड़े गए बदमाशों की पहचान पंकज, संदीप, इंद्रजीत और दीपचंद के रूप में हुआ है। ईसीआरसी पद पर कार्यरत था, जो कि रेलवे में ईसीआरसी पद पर कार्यरत था। ये सभी पकड़े गए। सॉल्वर रंजीत ने बताया कि पूर्व में वह ईसीआरसी पद पर कार्यरत था। स्वास्तिक ऑनलाइन सेंटर नौसद में मिथिलेश कुमार की जगह पर परीक्षा देने आया था। गिरफ्तार अखिलेश्वर ने बताया कि वह अभ्यर्थी की तलाश कर रहा है।
तो दोस्तों डेली जो है वो group-d में दूसरे स्थान पर और सॉल्वर जो कि डेली पकड़ा रहा है, तो उम्मीद है कि इसका कटअप जो है बढ़ सकता है। और यहाँ पे जो दिया गया है कि बिहार का रंजित खोराबर के मिथिलेश की जगह दे रहा था परीक्षा, केंद्र पर शाम को तीसरी पाली में भी चार जालसाज दबोचे गए, यानी डेली जो है वो पकड़ा रहा है। तो group-d में इस बार जो है वो कटअप ज़रूर बढ़ेगा। और नेक्स्ट खबर के लिए इस चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी न्यूज़ आए उस वो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।